हेलो फ्रेंड्स कमला अकेडमी में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम लेकर आये हैं एक कहानी जो हमारे राष्ट्य पती अब्दुल कलाम की बारे में है इनका जनम 15 अक्टोबर 1931 को तमिल नाडू के एक गाव धनुष कोड़ी में हुआ था इनके पिता मच्वारों को किराय पर नाव देते थे कलाम ने अपनी पड़ाई के लिए धन की पूर्ती है तु अकबार वेजने का कार्य भी किया डक्टर कलाम ने जीवन में अनेक चुनोतियों का सामना किया उनका जीवन सदा संगर्शिल रहने वाले एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है जिसने कभी हार नहीं मानी तथा देशित में अपना सरस्वन यचावर करते हुए सदा उत्क्रष्टता से केस पत पर चलते रहे 71 वर्ष्ट की आयू में भी वे अथक परिश्रम करते हुए भारत को सूपर पावर बनाने की और प्रियासरत थे भारत रत्न डक्टर अब्दुल कलाम भारत के 11 राष्टेपती बने वे भारत रत्न से संबानित होने वाले तीसरे राष्टेपती है भारत के मिसाइल कारेक्रम में जनक डक्टर कलाम ने देश को अगनी आव प्रत्वी जैसी मिसाइले देकर चीन आव पाकिस्तान को इनकी रेंज में लाकर दुनिया को चौका दिया एक बार एरफोर्स के पाइलेट के शक्षातकार में नवे नमबर पराने के कारण उन्हें निरास होना पड़ा था वे रिशिकेश बाबा सिवानन्द के पास चले गए और अपनी व्यट था उन्हें सुनाई बाबा ने कहा डाक्टर कलाम का जीवन हर उस नव यूवक के लिए आदस प्रेणा स्रोत्र है जो अपने जीवन में एक और सफलता मिलने पर भी निरास हो जाते हैं डक्टर कलाम ने अपने सारे जीवन में नी स्वार्थ सेवा कारे किया। उनका राश्ट्र प्रेम और उनका देश भक्ती का जबाहर भारतिय के लिए सबक प्रेणा का पुंज है और हमीशा रहेगा। बाबा सिवानन्द का कहने का अर्थ यह था कि असफलता से निरास होने क आउशक्ता नहीं यह असफलता आपकी दूसरी सफलताओं के द्वार खोल सकती है। तुम्हें जीवन में कहां पहुचना है इसका पता नहीं आप कर्म करो इस्वर पर विश्वास करो।